आज हम बनाने जा रहे हैं Bread upma. सबसे पहले अपनी कढ़ाई रखते हैं। कढ़ाई में थोड़ा तेल डाल देते हैं। तेल जब हल्का सा गर्म हो जाए तो राई डाल देते हैं। राई क्रैक होने देते हैं। धुली हुई उड़द की दाल, Chana dal. अब इन तीनों चीज़ों को अच्छी तरह भुनने देते हैं लाल होने तक। चलाते हुए देखो, सारे मसाले अच्छी तरह चलाते रहना चाहिए जिससे ये जल ना जाएं। अब जब ये हल्के लाल कलर के हो जाएं तब इनमें कटा हुआ प्याज, यहाँ पर हम मोटा बड़ा बड़ा कटा हुआ प्याज लेते हैं। प्याज यहाँ पर हमें महीन चॉप नहीं करना है, बड़े बड़े प्याज काट कर लेने हैं जिससे इसका स्वाद और भी अच्छा लगने लगता है। प्याज को अच्छी तरह चलाते हुए प्याज को हम तब तक भूंजेंगे तब तक ये ट्रांसपेरेंट ना हो जाए। इसको लाल होने तक नहीं भूनना है, केवल ट्रांसपेरेंट होने तक भूनना है। ये चीज़ आपको याद रखनी है। हमें यहाँ सब्ज़ी नहीं बना रहे हैं। अब टमाटर लेते हैं। टमाटर को यहाँ पर हमने बारीक काट लिया है। टमाटर को डालते हुए अब इसको भी हम अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। टमाटर और प्याज को अच्छी तरह मिक्स करते हुए यहाँ पर हमने जो मसाले डाले हैं, आप मसाले अपने अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। अब इसमें थोड़ा सा नमक डालकर, नमक डाल देने से टमाटर के गलने का प्रोसेस जल्दी हो जाता है। अब अच्छी तरह चलाते हुए अब इसको कवर कर देते हैं थोड़ी देर के लिए। देखिए थोड़ी देर बाद हम जब लिड हटा के देखते हैं तो ये टमाटर काफ़ी गल चुके हैं और प्याज के साथ मिक्स होने लगे हैं। थोड़ा सा मैश करते हुए टमाटर को भूनते समय अब इसमें थोड़ी सी हल्दी डाल देते हैं, लाल मिर्च, फिर से मिक्स करते हुए। इस स्टेज पे हमें गैस की स्लो ही रखनी है। एक चम्मच केचप, ये टोटल ऑप्शनल है, ज़रूरी नहीं है आप भी Tomato ketchup डालें। अगर आपको केचप का स्वाद पसंद है तो ही आप डालें। दो चम्मच दही, दही को डालकर आपको लगातार चलाते रहना है, अपनी गैस की आंच को धीमा रखना है, बराबर चलाते हुए। अब इस स्टेज पर हम सही से चलाते रहेंगे और अब देखो कवर करके देते हैं। थोड़ी देर बाद खोल के देखते हैं तो ग्रेवी हमारी पकने लगी है और सारे मसाले एक दूसरे में मिक्स हो गए हैं। अब इनको मैश करते हुए थोड़ी देर के लिए फिर लिड ढक देते हैं। अब खोल के देखते हैं तो मसालों ने अपना सारा तेल छोड़ दिया है। अब इनको मैश करते हुए अब यहाँ पर आधा कप पानी डालते हैं। याद रखिए पानी की जो मात्रा है वो आधा कप ही रखिए, वरना ज़्यादा डाल देने से यहाँ पर हलवा का जो उपमा बनाने जा रहे हैं वो हलवा बन जाएगा। देखिए कितनी अच्छी ग्रेवी बनकर तैयार हुई है। मसालों ने तेल भी अपना पूरा छोड़ दिया है। अच्छी तरह चलाते हुए ब्रेड के स्लाइस, ब्रेड को पहले हमने टोस्ट कर लिया था और बराबर भागों में चौकोर काट लिया था। अब इनको हल्के हल्के हाथों से फैला देते हैं और एक बार दस सेकंड के लिए इसको ढककर रख देते हैं, जिससे भाप से ये हल्की गल जाएंगी। अब इनको टॉस करते हुए हल्के हाथों से इनको टॉस कीजिए। अभी हमें कोई भी वो नहीं लगानी है चम्मच चम्मच इसमें। देखिए टॉस करते हुए अब इन पे हल्की हल्की कोटिंग होने लगी है मसालों की। अब हल्के हाथों से चलाते हुए इनको बहुत ही हल्के हाथों से चलाना है, क्योंकि ये अब काफ़ी सॉफ्ट होने लगे हैं। ये देखिए Bread upma हमारा बनके तैयार हो गया है। जब जब हमारा मूड ना हो कुछ बनाने का तो ये ज़रूर ट्राई कीजिए। बहुत ही चटपटा और टेस्टी नाश्ता बनके तैयार हो जाएगा और बच्चे और बड़ों सभी को बहुत पसंद आता है Bread upma. यहाँ पे जो हमने मसाले डाले हैं, मसाले आप अपने अकॉर्डिंग टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। जीरा, हींग या आपको जो पसंद आए। केचप, केचप की जो मात्रा है वो भी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। हरी धनिया डालकर इसको फिर से एक बार चलाते हुए हल्के हल्के हाथों से इसको मिक्स कीजिए। अगर ये टूट जाते हैं तो ये अच्छे नहीं लगते हैं इनके स्लाइस देखने में और टेस्ट भी काफ़ी चेंज हो जाता है। देखो हल्के हाथों से चलाते हुए तैयार है हमारा यहाँ टेस्टी चटपटा Bread upma. अब एक पैन में घी डालते हैं, मूंगफली के दाने, काजू। मूंगफली के दाने पहले डाल दीजिए, काजू बहुत जल्दी जल जाते हैं। अब गैस को बंद कर देते हैं। देखिए तैयार हो गए। आइए तैयारी करते हैं अपने Bread upma के प्लेटिंग की और हरे धनिया की। तैयार, देखो तैयार है हमारा Bread upma.